नवश्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है रुशीद देविधी फ्रेंट्स और मैं आपका फेसल सब्सक्रत करते हूं अपनी इस वीडियो में देखिए इससे पहले दो वीडियो में टाइगर कंजर्वेशन के बारे मैं आपसे बात कर चुका हूं और प्रोजेक् ने वल्चर स्पेशीज पाये जाते हैं तो यह लिखे हुए यहां पर किंग वल्चर साइनरेस वल्चर आप बाकी सारे पढ़ सकते हैं इतने तरीके के वल्चर के स्पेशीज इंडिया में मिलते हैं वल्चर होते क्या हैं वल्चर वो बर्ड होती हैं जो डेड एनिमल्स प सीन पिरेट कब आता है यह उने पहले की वीडियो से आपको बता रखा है मेरी जॉगरफी जा कर देखें तो प्लीस टू सीन पिरेट से कहा जा रहा है कि जो वल्चर की पॉपलेशन है वो गट रही है और देखा जा तो वल्चर का इकलोजिकल सिग्निफिकेंस से सोचल है कल्चर है यह करती क्या है यह हमारे इन्वार्मेंट को हमारी हवा को हमारे इन्वार्मेंट को साफ रखती हैं कैसे जब इनसान जब एनिमल्स मर जाते हैं जब एनिमल्स मरते हैं ना फ्रेंट के हिस्से, उनकी बॉड़ी के सारे हिस्से को लमसम खा जाना ये काम होता वल्चर्स का, देखिए friends, अभी क्या कि देखें, dead animals का कोई अंतिम संस्कार तो करते नहीं है, वो normally मर के जमीन पर पड़े रहते हैं, तो naturally nature ने एक process बनाया है आप कहते हैं ना कि nature के अलग-अलग trophic levels पर अलग-अलग ऐसे लोग हैं कि nature automatically अपने आपको balance पर लगता है, तो ये vultures in animals को खा जाती हैं और जो इनकी bones बची होती हैं सिर्फ बाकि सब कुछ इनकी body part से vultures खा जाती हैं, तो एक तरीके से कह सकते हैं कि हमाई environment की गंदगी साफ होती जो कि जब एक बार इनसान मर जाता है चाहे वो इनसान हो, चाहे वो animal हो, तो वो गंदगी ही बन जाता है environment के perspective से तो human beings का तो देखिया अंतिम संसकार हो जाता है ठीक है, अलग-अलग धर्म के साब से लेकिन जो चिड़या होती, वोल्चर होती animals इनका तो कोई इनसान संसकार करता नहीं है तो इनके लिए वल्चर होती है और इसका करने से क्या होती है कि भाई जो carcasses है इसके mask को अगर इन वल्चर ने नहीं खाया तो mask खुले में सड़ेगा उसे बहुत सारे microorganisms, bacteria, insects फैलेंगे फिर वो insects जगद जगद जाके disease फैलाएंगे अगल बगल के water और soil को contaminate करेंगे इस तरीके की problems हमारे सामने आ सकती है पार्सी community के लोग तो ये मानते हैं कि वो डड़ जिसको scavenger bird, vulture ने consume किया है उसकी spirit को मुक्ती मिल जाएगी, ऐसा माना जाता है कभी के लिए आप कह सकते हैं कि जो vultures हैं ये endangered bird species में आती हैं काफी जादा ये endangered है अब पहली बार friends, ये vultures खत्रे में हैं इनकी population घट रही, ये कब identity हुआ है हुआ तो देखे, राजस्थान में है भरतपूर bird century ये भरतपूर bird century, friends, किसका पार्ट है ये भरतपूर bird century पार्ट है आपका कियोलादियो नेशनल पार्क का तो 1998 में ये समझ में आया लोगों को नजर आया कि भाई, इनकी जो population है ना vultures की ये घट रही है तो लोगों को नजर आना शुरू हो गया कि ये भर्ट की population गट रही कियोलादियो नेशनल पार्क में 1999 में देखा गया कि इंडिया, पाकिस्तान और पूरे नेपाल में consistently vultures की population गट रही तो एक proper research शुरू हुई पाकिस्तान, इंडिया, नेपाल तीनों जगाओं पर है कि भाईया, ये vultures घट क्यों रहे है तो कि देखे, environmentalist के अंदर एक alarm signal चला गया था, environmentalist ने बोला था कि अगर vultures की population घट एगी तो environmental cleaning में बहुत problem आईगी धीरे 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 ये discovery सामने आई थे कि जो cattle होती, इन cattle को एक pain clear दिया जाता था जिसको एक anti-inflammatory drug भी कहते है, diclofenac ठीक है, diclofenac और cattle में एक जानवर होता है cow अगर आप cow की बात करो, तो friends, आप जानते हैं कि इंडिया में, ज़दा तर लोग Hinduism धर्म को follow करते हैं, तो इंडिया में cows को मार के नहीं खाया जाता है तो cow की scavenging करने में इन vultures का एक बहुत major role होता है, यह याद रखे चुकि अब Pakistan और Bangladesh यासी country में चले जाएंगे तो वहाँ पे तो cow को मार के खाते हैं, लेकिन आपका नेपाल में और इंडिया में cow को नहीं खाया जाता है, तो cow की scavenging इंडिया में कौन करता है, तो यह vultures करते हैं, तो भाईया यह जो आपके scientist थे उनको यह समझ में आया, कि यह जो cattle को हम लोग diclofenac दे रहे हैं anti-inflammatory drug, यह फिर cattle जब मरती है, तो इनके अंदर obvious सी बात है, वो diclofenac रहता है और this diclofenac is actually a poison, this diclofenac is actually a poison for vultures, और खास कर इस diclofenac ने तीन species को सबसे ज़्यादा खतरा पहुँचा है, वो तीन species कौन सी हैं, वो तीन species हैं, white backed vulture, slender build vulture, यह नहीं, और long build vulture, तो long build vulture, फिर slender build vulture, और white backed vulture, यह तीन जो vulture की species हैं, इनकी population 99% से घटी है, बाकी vultures पर भी फरक आया है, बट इन तीन species पर सीजी सीजी population 99% कम होई है, और population किस तरीके से कम होती है, कि देखें, होता यह है, कि जैसे ही diclofenac वाले carcasses को, यह vultures खाएंगी, उनके अंदर viceral gout की problem आएगी, viceral gout मतलब कि एक kidney failure हो जाएगा उनके अंदर, their kidney will stop functioning, उस kidney failure की वज़े से इन vultures की depth हो जाएगी, even उन carcasses में जिसमें केवल 1% diclofenac मिलता है, उसको खाके भी यह vultures बहुत तेजी से मरती हैं, तो इसके बहुत अगड़े effects हैं, अब देखें, vultures के population के कम होने से और क्या-क्या effects आ सकते हैं environment में, देखें फिर्ट्स, पहरी बात, तो vultures का होना बहुत हैं, माल लिजे vultures कम हो गए, अगर vultures कम हो गए, तो किन चीज की आवादी बढ़ जाएगी, rats की आवादी बढ़ जाएगी, dogs की आवादी बढ़ जाएगी, फिर उसके अगल बगल जो microorganisms, bacteria, इन सब की आवादी बढ़ जाएगी, चोकि फिर यह लोग उस characters को खाएंगे, और यह rats खासकर, यह लोग बीमारिया फैलाने के बहुत बड़े agent होते हैं, आप समझ रहें ना, आप समझ रहें ना, आप समझ रहती कि वेल्चर से बीमारिया नहीं फैलती हैं, पर अगर dogs, cats और rats इन सब का number बढ़ने लगेगा, तो और अगर यह characters पर feed करने लगेंगे जादा, एक limit से जादा, तो फिर बीमारिया फैलने लगेंगे, फिर होता है यह friends की देखिए, कि अगर dead animals मर गए, तो अभी तक तो क्या था कि जो cattle owners होते थे, वो जानते थे कि वाई, इनको vultures खा जाएंगी, तो इनको छोड़ दो, तो अब जब cattle owners को पता है, कि यह vultures नहीं हैं यहाँ पे, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, कि उन dead को सीधे के सीधे आपका पानी में फेग देंगे, उनको लगेगा कि इनको हम जलाएं क्यों, इनको जलाने में में मारा फर्चा आ सकता है, प्रॉब्लम हो सकती, तो हमें काम करते हैं, प्लस मरे हुई जानवर को dispose करना सब के बस की बात नहीं होती, ठीक है, लोग जल्दी उसमें हाथ नहीं डालना चाहते हैं, तो उसको पानी में फेग दें, पानी में फेग दिया, तो अलग प्रॉब्लम, इस प्लान को कब शुरू किया, Central Government इस प्लान को 2006 में शुरू किया, और इस पूरे प्लान में एक organization ने बहुत major role play किया, जिसका नाम है, BNHS, Bombay Natural History Society, Bombay Natural History Society हमारे लिए इसलिए important हो चुका है, क्योंकि UPSC, SPAC, MCQ, पूच चुका है, आज से 3-4 साल पहले, ठीक है? तो इसमें 3-4 चीज़ें कहीं गए, कि भई आप 3 steps को follow किया जाएगा, इस vultures को recovery करने के लिए, पहला step तो यह है कि भई यह हम लोग जो veterinary user diclofenac का, इसको आप बैन करो, यहनि को जो cattle में आप लोग diclofenac देते हैं खाने के लिए, इस diclofenac को बंद करिए देना, ठीक है, अब जब बात आएगी, आप diclofenac को बंद कर दोगे friends, तो उसके अलावा कोई ना कोई तो आपको pain killer या anti-inflammatory drug तो यूज करना है, तो इसका एक alternative निकल का है, melloxicam. क्या spelling है, M-E-L-O-X-I-C-A-M, तो यह melloxicam, diclofenac का एक alternative निकल का है, अच्छा यहाँ पर एक बात और समझने वाली है friends, कि देखिए, बहुत सारे अलग-अलग तरीके के anti-inflammatory drugs और pain killers दिये जाते हैं cattle को, diclofenac से vultures को नुकसान है, पर ऐसा नहीं है कि बाकी pain killers से vultures को नुकसान नहीं है, जैसे for example, एक और आप कह सकते हैं anti-inflammatory drug होता है, nemusilide, अब यह diclofenac, nemusilide इसलिए famous events, चुकि यह humans को भी दिये जाते हैं, पर उनका एक अलग form होता है, animals के लिए अलग form होता है, obviously humans के लिए अलग होता है, तो वो new slide भी कहा जाता है कि भाई, vultures के लिए खतरनाक है, तो diclofenac के साथ और भी बहुत सारे anti-inflammatory drugs इस्तमाल किये जाते हैं, जो कि vultures के लिए खतरनाक है, इसलिए आज की rate में भी आप देखेंगे कि vultures अभी भी मर रहे हैं, हाला कि जिस rate में पहले मर रहे थे, उस rate में कम मर रहे हैं, बट मर रहे हैं, तो यह ज़रूरी है कि diclofenac के साथ जो दूसरे आपके anti-inflammatory drugs हैं, जो अभी भी administer किये जा रहे हैं, पूरी एक proper study हो, जिससे यह पूरा पता किया जाए कि भाई किन-किन drugs से खतरा है, इन vultures को और सब drugs को बैंड किया जाए, फिलाल कि डाइक्लोफिनाक के एक alternative की तरह यूज किया जाता है, कि friends, इसमें आपको करना क्या है कि आपको इनकी आबादी को बढ़ाना है, और safely इनकी आबादी को बढ़ाना है, तो conservation breeding program आपको चलाना है, what have you have to do, you have to do conservation breeding program, तो पहले इन दो चीजों को ठीक से समस्ते हैं, डाइक्लोफिनाक और बाकी drugs, जो नुक्सान पहुचा रही हैं, उनको बैन करना है, और उसके जगा एक safe alternative ले के आना है, जो कि है आपका मिलोक्सी क्याम, और भी अगर कुछ alternatives हैं, तो आप ले के आ सकते हैं, दूसरी चीज, friends, क्या होता है कि एक और problem आ रही है, अब वेसी बात है, cattle के लिए डाइक्लोफिनाक का use अब बैन हो चुका है, तो cattle के लिए अलग से डाइक्लोफिनाक तो available है नहीं, बट humans के लिए जो डाइक्लोफिनाक है, उसको cattle को administer किया जा रहा है, इस तरीके की भी news बीच बीच में सुनने को आती है, जिसको रोकना बहुत ज़ादा जरूरी है, इसलिए ड्रग कंट्रोल जनल ओफ इंडिया को इसके उपर बहुत आक्शन्स लेने चाहिए, और गॉर्मेंट को इसके उपर बहुत स्ट्रिक्ट आक्शन्स लेने चाहिए, और वेटनरी यूज, डैकलोफिनाक और बाकी ड्रग्स जो की नुकसान पहुचाती है आपके वल्चर्स को, उसको पूरी तरीके से बैन करना, अब एक बहुत बड़ा, एक बहुत बड़े रिक्वाइर्मेंट बन गई है, ठीक है, एक तो आपका ये चीज हो गई, दूसरी बात है, आपका कंजर्वेशन ब्रीडिंग प्रोग्राम, अब कंजर्वेशन ब्रीडिंग प्रोग्राम की शुरुवात कैसे हुई, जो पहला कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर खुला, अभी इस वेल्चर सेटी जोन पर भी वापस आते हैं, तो जो पहला conservation breeding center खुला इंडिया में, वो खुला 2005 में, conservation breeding center, एक जगा है पिंजौर नाम की, PINJOR, ये है आपकी हरियाना में, तो पिंजौर हरियाना में पहला conservation breeding center खुला गया, और वहाँ पे आप कह सकते हैं कि उसके बाद और भी बहुत सारे breeding facilities खेली हैं, इंडिया में जैस conservation breeding centers खुले हैं, में सबसे पहला जो खुला थो आपका PINJOR, हरियाना में खुला थो, आप इन conservation breeding centers में होता क्या है, इन conservation breeding centers में ये होता है, कि जो wild में vultures हैं, उन vultures को किया जाता है capture, और उनको capture करने के बाद इन breeding centers में रखा जाता है, इन breeding centers में इनका काफी ध्यान रखा ज इसलिए जरूरी था कि wild से vultures को उठाके xc2 conservation किया जाए तो xc2 conservation या नहीं कि conservation breeding centers बनाये गए और उनमें in vultures को रखा गया और फिर बहुत दिनों बाद in vultures को दीरे-दीरे करके release किया जाएगा समझगे friends तो क्या हुआ कि 2015 नवंबर में ये जो हरियाना वाला पिंजोर वाला center है इससे 10 birds को release किया गया और जिन 10 birds को release किया गया उनको color भी किया गया उनके उपर ताकि उनकी branding हो सके ताकि ये बात study किया जा सकी कि वो bird कहां कहां उट रही है और उनके उपर कोई ill effect तो नहीं वो चीज थी आपकी vulture safe zones बनाया गया जिनको आप vulture safety zone बोलते हैं इन vulture safety को उनको आप एक in-situ method कह सकते हो conservation का तो यहां पर जो आपने conservation breeding center बनाया था यह x-situ method था और यह जो vulture safety zone है यह आपका in-situ conservation हो इसमें क्या होता फ्रेंड्स आपको कि भाई 100 km का radius कम से कम यह पर कह सकते हैं कि लगबग 150 km का radius होगा जिसमें natural habitat होगा आपका wild vultures का natural habitat होगा wild vultures का वहाँ पर जितना भी kettles होंगे उनमें से किसी को भी diclofenac नहीं दिया जाता है यानि वहाँ पर जो भी animal carcasses मिलेंगे वहाँ पर कोई भी उनमें कोई भी diclofenac नहीं होगा तो देखिए a safe source of food that is free of contamination from veterinary drugs, poisons and other agricultural chemicals a place where vultures can feed free from human disturbances यनि कि इस 150 km के radius में या at least 100 km के radius में जो भी animal carcasses मिलेंगे उसमें कोई भी diclofenac नहीं होगा किसी भी तरीके की human interference की वज़े से vultures को कोई भी तरीके का खत्रा इन vultures safety zones में नहीं होगा ये vultures safety zones पूरे इंडिया में setup किये गए हैं गुजराज, धारकंड, उत्तराखंड, आसाम, उत्तरप्रदेश हर जगा setup किये गए हैं ठीक है फिर कुछ vulture restaurants को भी threat up किया गया है, कुछ ऐसी जगाएं बनाई गई है, उन जगाहों पर animal carcasses को रखा जाता है, ताकि ये vultures आके उन animal carcasses पर feed कर सकें, और इस बात का ध्यान रखा जाता है कि वो जो animal carcasses हैं, they are taclofenac free, या फिर किसी और तरीके का anti-inflammatory जो drug है वो उसमें नहीं है, तो आप कह सकते हैं कि extra food close to breeding colonies, this helps to increase the breeding success by improving the survival chances of young vultures, तो तीन चार्ट करीके की चीज़ों को हमने देखा है friends, एक तो हमने बात की vulture safety zone की, फिर हमने बात की conservation breeding center की, सबसे पहला conservation breeding center खोला गया आपका पिंज और हरियाना में, उसके बात तीन और vulture breeding centers important है, आप याद कर लीजे, एक है आपका गोवाहाटी आसाम में, ठीक है, गोवाहाटी में है, एक आपका पिंज और हडियाना में, एक आपका बुकसा, बुकसा नाम की जगा है वेस्ट बंगाल में, एक आपका बोपाल मत्रपदेश में, बागी और जगा पे भी खुले आप इनको ब्रीड करने के लिए, बड़ ये चार में आप याद रखे, आप इनको एक्जामस में भी कोट कर सकते हैं, ठीक है, तो वल्चर सेफ्टी जोंस के बारे हमने देखा, कांजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर के बारे में हमने देखा, हमने डैकल फिनॉक के बारे मे कर सकते हैं, तो आप एटलिस्ट लाइक और शेयर कर दीजे, जिसे यूट्यूब की अल्गोरिधम मेरे वीडियो को और प्रमोट करें, अगर आप मेरे लिए कुछ करना चाहते हैं, आपको लगता है कुछ वाइदा मिल रहा है, तो ये जरूर कर देखा, तो थैंक यू